हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, आज की वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास फ्री वाला MPEG four H D setup box है तो दोस्तों इस पर आप किस प्रकार से जो भी आपका DTH का प्रोग्राम चल रहा है, जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं कि DTH पर हमारे एक चैनल चल रहा है डीडी उर्दू। और अब दोस्तों जो प्रोग्राम इस पर आ रहा है, हमें दोस्तों अगर पसंद है, हम इसे रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो दोस्तों हम इसे रिकॉर्ड कैसे करेंगे और दोस्तों बाद में हम इसे कैसे देख पाएंगे, तो आज उसी के बारे में दोस्तों एक मैं छोटा सा वीडियो लेकर आया हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या होगा, तो सबसे पहले आपको एक कार्ड रीडर दोस्तों लेना होगा, उस पर आपको मेमोरी कार्ड लगा देना है और इस कार्ड रीडर को, या कि दोस्तों आपके पास पेन ड्राइव है तो उसे दोस्तों आपको इस यूएसबी सॉकेट पर दोस्तों आप सामने भी लगा सकते हैं, इसके पीछे भी Setupbox के पीछे भी एक यूएसबी सॉकेट है, आप दोस्तों उस पर भी लगा सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों मैं इसे यहाँ सामने जो है इसे लगा देता हूँ कुछ इस प्रकार से। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस पर मैंने कार्ड रीडर को लगा दिया है और आप देख सकते हैं दोस्तों इस पर एलईडी ब्लिंक कर रही है, मतलब कि हमारा यह वर्क कर रहा है। और अब दोस्तों जैसे कि यह हमारे DTH का प्रोग्राम जो है चल रहा है, इसे दोस्तों हमें रिकॉर्ड करना है, तो क्या करना होगा, तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस रिमोट पर देख सकते हैं दोस्तों यह प्ले का बटन है, यह आपका पुश का बटन है, यह दोस्तों आपका स्टॉप का बटन है और ये आपका recording का बटन है। तो आपको दोस्तों अब क्या करना है, recording करने के लिए इस गोले वाले बटन को आपको दोस्तों प्रेस करना है। अब जैसे दोस्तों इसको प्रेस करेंगे तो आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हमारा प्रोग्राम जो है रिकॉर्ड होना शुरू हो चुका है। आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमारा प्रोग्राम फिलहाल जो है रिकॉर्ड होना शुरू हो चुका है। आप देख सकते हैं दोस्तों recording लिखा हुआ है और जो प्रोग्राम दोस्तों अभी फिलहाल चल रहा है ये हमारा रिकॉर्ड होना शुरू हो चुका है। अगर दोस्तों आप इसे बीच में ही स्टॉप करना चाहते हैं तो आपको दोस्तों यह बटन जो है आपको स्टॉप वाला प्रेस करना होगा। और अगर दोस्तों आपको जो recording कर रहे हैं इसका दोस्तों आपको टाइमिंग सेट करना है तो आपको यह जो recording वाला बटन है इसे आपको प्रेस करना होगा दो बार। देख सकते हैं दोस्तों अभी इस पर जो recording का ड्यूरेशन टाइम है तो दो मिनट का है, इसे दोस्तों आपको बढ़ाना है अगर तो आप जैसे कि दोस्तों मैं इसे कर देता हूँ बाईस मिनट, तो दोस्तों ये हो गया हमारा बाईस मिनट। तो दोस्तों आप बाईस मिनट का वीडियो जो है अभी फ़िलहाल रिकॉर्ड कर सकते हैं। और आपको दोस्तों इसे सेव करने के लिए ओके बटन प्रेस कर देना है। इससे दोस्तों आपका जो टाइम ड्यूरेशन है recording का वो दोस्तों आपका सेव हो चुका है। और आप दोस्तों इसे अगर स्टॉप करके देखना चाहते हैं तो दोस्तों मैं आपको स्टॉप करके दिखा देता हूँ। स्टॉप वाला बटन दोस्तों ये आपका है, इसे आपको प्रेस करना है। आप देख सकते हैं दोस्तों कि आपको इस प्रकार से श्योर टू स्टॉप recording दोस्तों आपको ओके बटन जो है प्रेस कर देना है इससे। और आपको दोस्तों यह जो प्रोग्राम चल रहा था अभी तो रिकॉर्ड हो चुका है। और आपको दोस्तों देखना है कि हमारा प्रोग्राम जो है कहाँ सेव हुआ है हमारे मेमोरी कार्ड पर। तो दोस्तों आपको मेनू बटन प्रेस करना है, इसके बाद आपको सीधे जाना है मीडिया सेंटर पर। और दोस्तों आपको मीडिया सेंटर पर सीधे आपको कहाँ जाना है, तो दोस्तों आपको जाना है रिकॉर्ड फाइल में। और जैसे दोस्तों आप रिकॉर्ड फाइल में जाएंगे, इस पर आपको रिमोट का ओके बटन प्रेस करना है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो हमने डी डी उर्दू का जो प्रोग्राम रिकॉर्डिंग किया हुआ है तो दोस्तों आप देख सकते हैं लिखा भी हुआ है डी डी उर्दू। अब दोस्तों आप इसे प्ले भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं इसे आपको प्ले करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमने जो dd free dish का प्रोग्राम दोस्तों रिकॉर्ड किया हुआ है, वह हमारा चालू हो चुका है। अब दोस्तों आप इसका जो वायर भी है, एल का वायर भी है, इसे दोस्तों आप निकाल देंगे, तभी दोस्तों आपका जो रिकॉर्डिंग वाला प्रोग्राम है आप उसे कभी भी दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्रकार से। और अगर दोस्तों आपको इसे डिलीट करना है तो दोस्तों आप इसे डिलीट कैसे करेंगे? तो आपको डिलीट करने के लिए जैसे दोस्तों आप अगर इस वीडियो को डिलीट करना चाहते हैं तो आपको अपने रिमोट का दोस्तों ये लाल वाला बटन है, इसे आपको प्रेस करना होगा और दोस्तों आपको ओके बटन प्रेस कर देना है। इससे आपने जो रिकॉर्डिंग किया हुआ वीडियो को तो दोस्तों वह आपका डिलीट हो जाएगा। और एक बार दोस्तों आपको फिर से बता देता हूँ, अगर आपको फिर से जो है तो कोई प्रोग्राम रिकॉर्ड करना है तो सिंपल सा आपको ये जो दोस्तों गोल वाला बटन है रिकॉर्डिंग का है, आपको सिंपल सा दोस्तों इसे प्रेस कर देना है। आपका प्रोग्राम रिकॉर्ड होना शुरू हो जाता है। और दोस्तों आपको स्टॉप का बटन जो है ये, इसे दोस्तों आप प्रेस करते हैं, ये स्टॉप वाला बटन सेकंड नंबर, तो दोस्तों आपका जो रिकॉर्डिंग है तो वहीं स्टॉप हो जाता है। और जितना दोस्तों आपका वीडियो आपका रिकॉर्ड हुआ है वह दोस्तों आपको सेव करने के लिए ओके बटन प्रेस करना होगा इस प्रकार से। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।